हम यहाँ तक पहुँचे थे कि assets is equal to capital plus liability है, फिर हमने इसको नॉन करंट करंट एसेट्स में ब्रेक किया और नॉन करंट और करंट लाइबिलिटीज में ब्रेक किया, फिर हमने कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में कुछ पढ़ा, फिर वर्किंग कैपिटल के बारे में कुछ पढ़ा और हमें ये पता चल गया कि वर्किंग कैपिटल जो है वो current assets minus current liabilities के बराबर होता है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि इस अकाउंटिंग इक्वेशन को मैं फर्दर इस तरह से भी लिख सकता हूँ अगर चाहूँ तो, which is non current assets plus current assets minus current liabilities क्या होता है? Current assets minus current liabilities क्या होता है? Current assets minus current liabilities किस चीज़ को कहते हैं? Current assets minus current liabilities का दूसरा नाम क्या होता है? Current assets minus current liabilities का जो दूसरा नाम है वो वर्किंग कैपिटल होता है। तो हम यूं भी लिख सकते हैं ना, non current assets plus working capital is equals to capital employed. ठीक है, सारी चीजें एक ही हैं, सारी बातें एक ही हैं। Assets is equals to capital plus liability है, उसी से ये बना, उससे ये बना, उससे ये बना, उससे ये बना। अब कभी-कभी आपके बैलेंस शीट जो है ना, आपके बैलेंस शीट का फॉर्मेट इस तरह से बना हुआ होगा, यानी कि non current assets plus working capital is equals to current capital employed. ये वाला फॉर्मेट कैसा होगा? इस फॉर्मेट में आपके पास सबसे पहले नॉन करंट एसेट्स आप लिखेंगे, ठीक है। लेट से कंपनी है, उसके कुछ नॉन करंट एसेट्स हैं, लैंड एंड बिल्डिंग है, मोटर व्हीकल है, फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स है। ये जितने भी इसके नॉन करंट एसेट्स होंगे इनका एडिशन एक जगह पर आ रहा होगा, ठीक है जी। इसके बाद सारे के सारे करंट एसेट्स लिखे हुए होंगे, इसके बाद सारे के सारे करंट एसेट्स लिखे हुए होंगे। करंट एसेट्स में स्टॉक हो सकता है, रिसीवेबल हो सकता है, कैश एट बैंक हो सकता है और कैश इन हैंड हो सकता है। इनकी जितनी भी वैल्यूज होंगी, एक दो तीन चार, ये सारी वैल्यूज ऐड हो रही होंगी, ये सारी वैल्यूज ऐड हो रही होंगी, ये सारी वैल्यूज ऐड होकर जो वैल्यू आएगी, जो अमाउंट आएगा, जो आंसर आएगा, ये सारी वैल्यूज ऐड होकर जो अमाउंट या आंसर आएगा, उसमें से करंट, करंट लायबिलिटीज को माइनस किया जा रहा होगा। करंट लायबिलिटीज में क्या क्या होगा? पेबल हो सकते हैं, एक्रूड एक्सपेंसेस हो सकते हैं, ठीक है ना। आहिस्ता आहिस्ता इन टर्म्स की मजीद अंडरस्टैंडिंग आपको मिलेगी। अच्छा जी, तो यहाँ पर आपके पास लेट से कुछ पेएबल्स हैं, कुछ एक्रूड एक्सपेंसेस हैं, इन दोनों को ऐड किया होगा, इन दोनों को ऐड कर कर एक अमाउंट आया होगा और फिर आपके वर्किंग कैपिटल की अमाउंट आई भी होगी। वर्किंग कैपिटल की अमाउंट कैसी होगी, कहाँ से आएगी?
वर्किंग कैपिटल की अमाउंट किसमें से किसको माइनस कर कर आएगी? वर्किंग कैपिटल की अमाउंट करंट एसेट्स के टोटल में से करंट लाइबिलिटीज के टोटल, करंट एसेट्स के टोटल में से करंट लाइबिलिटीज के टोटल को माइनस कर कर आएगी, ठीक है। और ये दो टोटल जब ऐड होंगे, आप मुझे बताएँ कि नॉन करंट एसेट्स को और वर्किंग कैपिटल को जब ऐड कर लेते हैं, नॉन करंट एसेट्स को और वर्किंग कैपिटल को जब ऐड कर लेते हैं, अगर कोई वर्किंग कैपिटल और नॉन करंट एसेट्स को ऐड कर दे तो क्या बनता है? अगर कोई वर्किंग कैपिटल को और नॉन करंट एसेट्स को ऐड कर दे तो वो कैपिटल एम्प्लॉयड बन जाता है। तो यहाँ पर आपके पास लिखा हुआ होगा कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होगा? एक्चुअली कैपिटल एम्प्लॉयड जो है ऊपर वाली दो वैल्यूज का सम होगा, और दो वैल्यूज वो कौन सी होंगी? एक तो वर्किंग कैपिटल की वैल्यू और एक नॉन करंट एसेट्स की वैल्यू। फर्दर यहाँ पर कैपिटल एम्प्लॉयड दूसरी तरीके से कैलकुलेट हुआ होगा, जिसमें आपकी नॉन करंट लायबिलिटीज होंगी, उसमें बैंक लोन हो सकता है, मेनली बैंक लोन होता है, ठीक है जी। और क्या होगा? कैपिटल, कैपिटल यानी कि ओनर का अपना पैसा, कैपिटल यानी कि ओनर का अपना पैसा, ये दोनों ऐड हुए हुए होंगे। और इन दोनों को ऐड कर कर भी बॉटम लाइन पर क्या लिखा हुआ होगा? इन दोनों को ऐड कर कर भी बॉटम लाइन पर लिखा हुआ होगा कैपिटल एम्प्लॉयड। क्योंकि कैपिटल एम्प्लॉयड दो तरीके से आ सकता है ना, कैपिटल एम्प्लॉयड दो तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है, कैपिटल एम्प्लॉयड दो तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है। या तो आप जो है वो non current liabilities such as के बैंक लोन वगैरह है और कैपिटल है उसको ऐड कर दें, या फिर आप जो है वो current assets minus current liability से वर्किंग कैपिटल निकालें और उसमें नॉन करंट लाइबिलिटीज को ऐड कर दें। तो इस तरह का फॉर्मेट भी आपको बैलेंस शीट का देखने को मिलेगा, इस तरह का फॉर्मेट भी आपको बैलेंस शीट का देखने को मिलेगा। इसको हम वैल्यूज भी पुट इन कर कर एक एग्जाम्पल बना लेते हैं। वैल्यूज में अपनी तरफ से खुद से इमेजिनरी कुछ वैल्यूज पुट इन कर कर और आप लोगों के लिए थोड़ा सा इसको मजीद न्यूमेरिकल कर देता हूँ तो समझने में आसान हो जाए। लेट से कंपनी के पास लैंड एंड बिल्डिंग्स है 500 की, मोटर व्हीकल सौ रुपये, फर्नीचर अस्सी रुपये, ठीक है जी। इन तीनों का सम कितना हो जाता है? इन तीनों का जो सम है वो हो जाता है पाँच सौ अस्सी रुपये। क्या किया मैंने? Land and buildings, motor vehicle और फिक्सेस एंड फिटिंग्स और उसका सम लिख दिया। क्लियर है? समझ में आ रही है बात? ठीक है जी। फिक्सेस एंड फिटिंग्स का मतलब ये है कि कोई भी फर्नीचर ना जो मेरे पास जो है वो फिक्स हुआ हुआ है, फिक्सेस एंड फिटिंग्स इस तरह से कोई भी अ, अलमारी है, कोई मेज़ है, इस तरह की चीज़ें होती हैं। खैर स्टॉक की भी कुछ वैल्यू लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल स्टॉक की वैल्यू हम लिख लेते हैं नाइन्टी, फिर एटी फाइव लिख लेते हैं, सेवेंटी फाइव लिख लेते हैं, फिफ्टी लिख लेते हैं, इन सबको जब हम ऐड करेंगे, इन सबको जब हम ऐड करेंगे तो हमारे करंट एसेट्स का टोटल आ जाएगा। इन सबको जब हम ऐड करेंगे तो हमारे करंट एसेट्स का टोटल आ जाएगा जो कि 300 है। उसके बाद आ जाएंगी करंट लायबिलिटीज, लेट से सौ रुपये और पचास रुपये लिख लेते हैं। ऐसे ही अपनी तरफ से कुछ ना कुछ अमाउंट लिख रहा हूँ ताकि फिगर्स बन जाएं। इन दोनों को ऐड करेंगे तो डेढ़ सौ आ जाएगा, ठीक है जी। फिर यहाँ वाली वैल्यू कैसे आएगी? यहाँ वाली वैल्यू यानी कि जो वर्किंग कैपिटल की वैल्यू है वो कैसे आएगी? करंट एसेट्स में से करंट एसेट्स में से करंट लायबिलिटीज़ को माइनस किया होगा। और फिर कैपिटल एम्प्लॉयड की वैल्यू कैसे आएगी? कैपिटल एम्प्लॉयड की वैल्यू निकालने के लिए वर्किंग कैपिटल को और नॉन करंट एसेट्स को ऐड किया हुआ होगा, जिससे ये 830 आ रहा होगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है। उसके बाद आपका कुछ बैंक लोन होगा, एज्यूम कर लो 330 का बैंक लोन है और पाँच सौ रुपये जो है वो ओनर खुद लेकर आया था। और इस हिसाब से आपके पास जो है वो दूसरे तरीके से जो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो कैलकुलेट हो रहा होगा। दोनों वैल्यूज आपस में एक दूसरे से टैली कर रही होंगी, यानी कि इस तरीके से जो कैपिटल एम्प्लॉयड आ रहा होगा वही इस तरीके से आ रहा होगा। ये भी बैलेंस शीट का एक ही एक फॉर्मेट है, ये भी बैलेंस शीट का एक फॉर्मेट है। और इस फॉर्मेट में आपने जो है वो non current assets, current assets, उसके बाद करंट लायबिलिटीज, वर्किंग कैपिटल की वैल्यू, फिर कैपिटल एम्प्लॉयड और फिर बाद में आपने दूसरी तरीके से कैपिटल एम्प्लॉयड को कैलकुलेट किया। तो कहने का मकसद ये है कि बैलेंस शीट के ही मुख्तलिफ तरह के फॉर्मेट्स होंगे, बैलेंस शीट के एक से ज़्यादा फॉर्मेट्स होंगे जो कि आपको नज़र आ रहे होंगे मुख्तलिफ सवालात में, ठीक है जी। अब आपको ये याद रखना है कि भाई assets is equals to capital plus liability है और उसमें फर्दर क्या चीज़ें हैं, फर्दर जो चीज़ें हैं वो भी मैंने लिख दी। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है? अच्छा जी, अब हमने अभी तक अभी तक अभी तक अभी तक जो चीज़ें पढ़ी हैं उसमें अगर मैं रूल्स ऑफ अकाउंटिंग को रिकॉल करूं, जो दो चीज़ें अभी हमने नहीं पढ़ी हैं, हमने ये पढ़ा था कि भाई एक चीज़ डेबिट है, एक चीज़ क्रेडिट है, ठीक है ना। डेबिट और क्रेडिट जो है वो जिस तरह से किसी भी लैंग्वेज के कोई रूल्स होते हैं इसी तरह से अकाउंटिंग के रूल्स हैं। प्लस माइनस हम नहीं कहते, हम डेबिट और क्रेडिट कहते हैं। एसेट है, एल्सर था ना, ए एल लाइबिलिटी, ठीक है, asset liability capital expense revenue. Recall करवा रहा हूँ थोड़ा सा। एसेट अगर इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है, लाइबिलिटी इंक्रीज तो क्रेडिट, कैपिटल इंक्रीज तो क्रेडिट, एक्सपेंस इंक्रीज तो डेबिट और रेवेन्यू इंक्रीज तो क्रेडिट। एसेट डिक्रीज होता है तो क्रेडिट होता है, ठीक है, लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो क्रेडिट, कैपिटल डिक्रीज तो क्रेडिट और रेवेन्यू डिक्रीज तो क्रेडिट। ये रूल ऑफ अकाउंटिंग या रूल्स ऑफ अकाउंटिंग आपने एक तो पढ़ ली है और आपको इन चीज़ों के रूल्स अब मालूम है। क्या ये क्लियर है?
ठीक है जी, ये रूल्स ऑफ अकाउंटिंग थे जो हमने पढ़े थे। इसमें मेजोरिटी अभी तक जो हमने बात करी ना, अभी तक तक जिन चीज़ों की बात करी उन चीज़ों में हमने एसेट्स की बात करी, ठीक है ना, कैपिटल की और लायबिलिटी की, एसेट लायबिलिटी और कैपिटल, इन तीन चीज़ों की बात करी। एसेट की, लायबिलिटी की और कैपिटल की, इन तीन चीज़ों की बात करी। अभी तक हमने एक्सपेंसेस को, रेवेन्यू को आ, नहीं देखा। एक्सपेंसेस और रेवेन्यूज जो है उसकी एंट्रीज को या वो किस तरह से रिकॉर्ड होते हैं, इन चीज़ों को अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया। ठीक है जी। अच्छा, अब थोड़ा सा हम इसकी डबल एंट्रीज देख लेते हैं कि भाई एक एक्सपेंस की या एक रेवेन्यू की जो है वो डबल एंट्री किस तरह से नज़र आएगी, किस तरह से अगर एक एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा होगा तो वो डेबिट होगा और रेवेन्यू अगर इंक्रीज हो रहा होगा तो वो क्रेडिट होगा। लेट से मैं टीचिंग सर्विस की बात करता हूँ, बिल्कुल ही बेसिक सी अभी एग्जांपल ले रहा हूँ, फिर हम इसके एडवांस्ड वर्जन पर भी जाएंगे। टीचिंग सर्विस की बात करता हूँ। लेट से मैं टीचिंग करता हूँ, टीचिंग में बच्चे मुझे फीस देते हैं। लेट से मैंने एक बच्चे से फीस ली है दस हज़ार रुपये, ठीक है जी, मैंने एक बच्चे से फीस ली है दस हज़ार रुपये और मैंने ये फीस जो है वो कैश में ली है और मैं उसको ऑनलाइन पढ़ाता हूँ, सही है। अब जब मैं फीस लूंगा, फीस मेरे मेरे लिए रेवेन्यू है, फीस मेरी इनकम है, फीस मुझे पैसे जो हैं वो मिले हैं, क्या डबल एंट्री पास होगी बताओ? बिल्कुल ही सिंपल सी सिंपल सी एक इंट्रोडक्टरी वैल्यूज पर हम आ रहे हैं, कोई चीज़ कॉम्प्लेक्स नहीं कर रहे हैं, बहुत सिंपल सी मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि मैं टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करता हूँ, एक बच्चा मुझे दस हज़ार रुपये फीस देता है। जब ये बच्चा मुझे फीस देगा, जब ये बच्चा मुझे फीस देगा, उसने बोला सर मुझे जो है वो आपसे अकाउंटिंग पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग पढ़ना है। मैंने बोला ठीक है, ऑनलाइन दस हज़ार फीस होगी, मैं चार दिन में तुम्हें पूरा अकाउंटिंग जो है वो दो दो घंटे एक एक घंटा पढ़ाकर जो है वो ख़त्म करवा दूंगा, कुछ रिकॉर्डिंग भेज दूंगा, एक्स वाई जेड सारी बात हो गई। और उसने मुझे कैश पैसे दे दिए और मैंने उसको एक सर्विस दे दी, ठीक है। तो अगर मेरे पास कैश आया है, सुनना ज़रा गौर से, मेरे पास क्या आया है, स्टूडेंट से पैसे आए हैं या गए हैं? स्टूडेंट से पैसे आए हैं ना, तो कैश या बैंक अकाउंट क्या होगा? डेबिट होगा। क्यों? कैश आया है ना, कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो क्या होता है? डेबिट होता है। कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो क्या होता है? डेबिट होता है। कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो क्या होता है? डेबिट होता है। तो इस स्टूडेंट ने मुझे दस हज़ार रुपये फीस दी है, दस हज़ार रुपये मेरे पास आए हैं, दस हज़ार रुपये मेरे पास डेबिट हो जाएंगे। On the other hand, on the other hand revenue या सेल्स रेवेन्यू, इसको स्पेसिफिकली चलो हम कह देते हैं, वो दस हज़ार रुपये से क्रेडिट हो जाएगा।
ठीक है? सेल्स रेवेन्यू मेरा क्रेडिट हो जाएगा, यानी कि मैंने एक जगह पर कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज हुआ तो डेबिट किया, एसेट इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है। और अगर रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो क्या होता है? रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो क्रेडिट होता है, ये बात हमें मालूम है। तो हमने इसकी एक डबल एंट्री पास कर ली। अब मेरे कुछ खर्चे भी होंगे, मैंने इस स्टूडेंट से फीस ली और लेट से मैंने जूम की आईडी या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की आईडी वालों को पैसे पे किए। एज्यूम कर लेते हैं ऐसे ही आसानी के लिए, लेट से इस स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए दो हज़ार रुपये का खर्चा हुआ या जूम की आईडी आई, ठीक है जी, या कोई स्टाफ को पैसे दिए या इलेक्ट्रिसिटी का बिल लगा, बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं ना। अच्छा देखो, एक सवाल आया, क्या हम इसको रिसीवेबल कह सकते हैं? नहीं, रिसीवेबल नहीं कह सकते। अगर ऐसा होता है ना, स्टूडेंट बोलता है मैं आपको बाद में पैसे दूंगा, इस बात पर मैं आऊंगा। अगर स्टूडेंट ये बोलते हैं मैं आपको बाद में पैसे दूंगा, तो आप बोलोगे कि रिसीवेबल है। अभी मैंने ऐसा नहीं कहा, अभी मैंने क्या कहा, अभी मैंने कहा कि भाई स्टूडेंट ने सर्विस ली और उसी वक्त हाथ के हाथ पैसे दे दिए, ठीक है, हाथ के हाथ उसी वक्त पैसे दे दिए, हाथ के हाथ उसी वक्त पैसे दे दिए। जब उसी वक्त पैसे दे दिए ना, उसी लम्हे पैसे दे दिए, तो रिसीवेबल क्रिएट नहीं होगा। रिसीवेबल तब क्रिएट होता है जब पैसे डिले से मिल रहे हों। मिसाल के तौर पर एक बंदा बोले कि भाई मुझे आप जो है वो आ, सर्विस दे दें, मैं आपको पैसे पाँच दिन बाद दूंगा, दस दिन बाद दूंगा, तो उस बात पर मैं आता हूँ। अच्छा खैर, जूम आईडी या दीगर मेरे जो एक्सपेंसेस हैं वो मेरे टोटल जो है ना वो दो हज़ार हैं और वो भी मैंने कैश में पे किए हैं। अब ये मेरे खर्चे हैं, जूम आईडी के खर्चे हो गए, चाय पानी के खर्चे हो गए, इलेक्ट्रिसिटी के खर्चे हो गए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है जी, कोई भी खर्चा हो सकता है। मैं चलो जूम आईडी लिख लेता हूँ। तो मैं डबल एंट्री क्या पास करूंगा, मैं इसकी डबल एंट्री क्या पास करूंगा, मैं इसकी डबल एंट्री क्या पास करूंगा, जो मैंने जूम आईडी परचेज करने के लिए खर्चा किया है, जूम कर लो, यही एक खर्चा था, तो मैं डबल एंट्री क्या पास करूंगा सर? मैं डबल एंट्री पास करूंगा एक्सपेंस डेबिट या Zoom ID expense debit. Zoom ID के लिए एक एक्सपेंस किया, एक्सपेंस इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है। दो हजार रुपये का मैंने खर्चा किया है, क्यों खर्चा खर्चा किया ये? ताकि मैं स्पेसिफिकली इस स्टूडेंट को पढ़ा सकूं, इसलिए मैंने खर्चा किया है। तो जूम आईडी एक्सपेंस डेबिट होगा और मैंने ये कैश से पे किया है, बैंक अकाउंट से पे किया है, मेरा बैंक अकाउंट या कैश जो है वो क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि जब पेमेंट होगी, जब पैसे दिए जाएंगे, जब पैसे दिए जाएंगे तो कैश कम होगा, कैश एसेट है, एसेट डिक्रीज होगा तो क्रेडिट होगा। क्या ये बात समझ में आ रही है?
देखें, अगर एक एक्सपेंस अगर एक एक्सपेंस इंक्रीज होता है तो वो डेबिट होता है। तो आप देखें कि जूम आईडी का एक्सपेंस मैंने अपनी बुक्स में रिकॉर्ड किया तो मैंने उसको डेबिट किया। और कैश एक एसेट है, वो कम हो रहा है तो वो क्रेडिट हो रहा है। ठीक है? अच्छा अगर कोई मुझसे ये पूछेगा कि तुमने प्रॉफिट कितना कमाया, एक्सपेंस क्यों होगा? बेटा मैं अगर अगर लेट से मैं टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करता हूँ तो टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करने के लिए दीगर बहुत सारे खर्चे होंगे। वो सारे खर्चे मेरे एक्सपेंस है ना? मेरा खर्चा है ना या नहीं है? हाँ जी, मेरा खर्चा है या नहीं है? एक्सपेंस है ना? तो भाई एक्सपेंस जब इंक्रीज होता है तो क्या होता है? ये जो रूल है इसके हिसाब से अगर एक्सपेंस इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है। तो आपने एक एक्सपेंस इनकर किया, आपने जो है वो जूम आईडी एक्सपेंस को डेबिट कर दिया और आपने कैश से, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कैश से पेमेंट हुई है तो आपने कैश को क्रेडिट कर दिया। अच्छा आपने कमाया कितना? क्या आपने दस हजार रुपए कमाए? आपका मुनाफा, आपका प्रॉफिट, आपकी नेट कमाई कितनी है? क्या आपने दस हजार रुपए कमाए? अगर कोई बोलेगा कि भाई मुनाफा कितना हुआ, फायदा कितना हुआ, कमाया कितना, तो मैं उसको बोलूंगा देखो भाई एक हाथ से दस हजार रुपए आए, मेरे रेवेन्यूज दस हजार रुपए थे, मेरे रेवेन्यूज दस हजार रुपए थे और मेरा जो एक्सपेंस था वो दो हजार रुपए था। मेरे रेवेन्यूज दस हजार रुपए थे और मेरा जो एक्सपेंस था वो दो हजार रुपए था। क्लियर है? ठीक है। मेरा जो रेवेन्यू था वो दस हजार रुपये था और मेरा जो एक्सपेंस था ना वो दो हजार रुपये था। मेरा जो रेवेन्यू था वो दस हजार रुपये था और मेरा जो एक्सपेंस था वो दो हजार रुपये था, यानी कि मेरा जो प्रॉफिट है, मेरा जो प्रॉफिट है ना वो आठ हजार रुपये। मेरा प्रॉफिट दस हजार रुपये नहीं होगा, इसलिए क्योंकि दस हजार रुपये कमाने के लिए दो हजार रुपये के खर्चे भी तो करे हैं। तो अगर दस हजार रुपये कमाने के लिए दो हजार रुपये के खर्चे भी करे हैं, लिहाजा आपका जो प्रॉफिट होगा ना वो दस हजार माइनस दो हजार यानी कि आठ हजार होगा। ये बात समझ में आती है? ठीक है। अच्छा, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं इसी तरह की। अब जरा मैं सेल्स की जो ब्रॉडली दो टाइप्स हैं उसकी बात करता हूँ। देखिए, जब हम सेल्स की बात करते हैं ना, यानी कि किसी को कोई चीजें बेचते हैं तो दो तरह से बेचते हैं, या तो कैश सेल्स होती हैं या फिर क्रेडिट सेल्स होती हैं। या तो सेल्स करते हैं हम लोग तो वो सेल्स कैश सेल्स होती है या क्रेडिट सेल्स होती है। कैश सेल्स में क्या होता है? कैश सेल्स में चीजें एक हाथ से बेची, दूसरे हाथ से पैसे मिल गए। क्रेडिट सेल्स में ये होता है कि पैसे बाद में मिलते हैं। लेट से ये हमारी एग्जाम्पल नंबर वन थी, ये एग्जाम्पल नंबर वन थी, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू पर आते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू में मैं ये कह लेता हूं कि भाई मैंने फीस रखी रुपीज दस हजार पर स्टूडेंट, ठीक है ना, ऑनलाइन क्लासेस की।
लेट से लेट से तीन एडमिशन हुए, तीन एडमिशन हुए, ठीक है, तीन एडमिशन हुए। अच्छा, एक बच्चे ने कैश उसी वक्त पे कर दिया और दो ने बोला कि सर हम जो है ना आपको दस दिन बाद पे कर देंगे। तो मैं कहूँगा एक बंदे की कैश सेल्स हुई है और दो की क्रेडिट सेल्स हुई है। दस दिन का इन्होंने टाइम ले लिया। बात समझ में आ रही है? ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है भाई, फीस है दस हजार रुपये पर बच्चा, ऑनलाइन क्लासेस की, तीन एडमिशन हुए, एक ने उसी वक्त कैश पैसे दे दिए और दो ने बोला कि हम आपको कुछ टाइम बाद, दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद पैसे दे देंगे। ये दस दिन कहलाता है क्रेडिट पीरियड, क्रेडिट पीरियड, ठीक है। दस दिन कहलाता है क्रेडिट पीरियड, यानी कि मैंने इनको दस दिन का क्रेडिट दिया है, दस दिन का टाइम दिया है कि दस दिन बाद आप पैसे दे देना, दस दिन बाद आप पैसे दे देना। ये मैंने इनको एक टाइम एलोकेट कर दिया कि आप दस दिन बाद पैसे दे देना, कोई मसला नहीं है। बात समझ में आ रही है? दस दिन बाद पैसे दे देना। अच्छा, अब क्या होगा? अब लेट से ये जनवरी की बात है, जनवरी का महीना है, जनवरी की बात है, और जनवरी का ही ये तीन एडमिशन है, जनवरी में ही पूरा कोर्स खत्म हो जाएगा, जनवरी में ही तीनों बच्चों को मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है। और लेट से मेरा जो एक्सपेंस है वो एक जूम आईडी का, जूम आईडी का दो हज़ार रुपये का खर्चा है और इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा है, इलेक्ट्रिसिटी का जो है वो पंद्रह सौ रुपये का खर्चा है, ठीक है। एक मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि हिसाब लगा हुआ। अच्छा, अब लेट से लेट से ये एडमिशन तीनों जो है ना, ये तीनों एडमिशन जो है ना, ये फर्स्ट जनवरी को हो गए, फर्स्ट जनवरी को हो गए, फर्स्ट जनवरी को हो गए, ठीक है। इसका मतलब ये दो लोग मुझे पैसे कब देंगे? क्या फर्स्ट जनवरी को देंगे? ये दो लोग मुझे पैसे कब देंगे? क्या ये पैसे मुझे फर्स्ट जनवरी को मिलेंगे? नहीं सर, दस दिन का टाइम दिया है, तो ये दस जनवरी के आसपास पैसे दे देंगे, दस ग्यारह, ठीक है। अब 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 होगा कुछ इस तरह से कि मैं यहाँ पर डेट्स को भी इन्वॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है जी। फर्स्ट जनवरी वाले दिन, फर्स्ट जनवरी वाले दिन मैं जो एंट्री पास करूंगा ना, फर्स्ट जनवरी वाले दिन जो मैं एंट्री पास करूंगा ना, वो करूंगा कैश डेबिट दस हजार रुपए, सेल्स क्रेडिट दस हजार रुपए। ये कौन से वाले बच्चे के लिए? जिस बच्चे ने उसी वक्त पैसे दे दिए थे। और दूसरी एंट्री मैं पास कर दूंगा रिसीवेबल, रिसीवेबल डेबिट बीस हजार रुपए, सेल्स क्रेडिट बीस हजार रुपए। ये उन दो बच्चों के लिए है जिन्होंने कुछ वक्त बाद पैसे देने हैं। अलबत्ता सेल हो गई, वो पढ़ना शुरू हो गए, वो पढ़ रहे हैं, उनको मैं सर्विस भी दे रहा हूँ और उन पे खर्चे भी कर रहा हूँ। एक बच्चे ने पैसे दे दिए हैं, पैसे एक ही बच्चे से आए हैं, कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है, और सेल्स इनकम है, रेवेन्यू है, रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो क्रेडिट होता है।
बाकी दो बच्चों के लिए रिसीवेबल, इसका क्या मतलब है? रिसीवेबल यानी कि किसी से पैसे रिसीव करने हैं, जिससे मुझे पैसे रिसीव करने हैं वो मेरा रिसीवेबल है। पहली जनवरी वाले दिन मुझे इन दो लोगों से पैसे रिसीव करने हैं, ये करंट एसेट है। करंट एसेट क्यों है? With in one year benefit मिलेगा। क्या बेनिफिट मिलेगा? दस दिन के अंदर इन लोगों से मुझे पैसे मिलेंगे। तो रिसीवेबल एक एसेट है, एसेट इंक्रीज होगा तो डेबिट होगा। अब जब टेंथ जनवरी को, टेंथ जनवरी को ये पैसे देंगे, टेंथ जनवरी को जब ये कैश दे देंगे, इन्होंने बोला था ना दस जनवरी को हम पैसे दे देंगे, एज्यूम करो सब सेट चला, ऐसा भी हो सकता है कि ना मिले पैसे, उसकी ट्रीटमेंट हम अलग पढ़ेंगे, लेकिन अगर सब सेट चला तो दस जनवरी वाले दिन, दस जनवरी वाले दिन क्या डबल एंट्री पास करूंगा? दस जनवरी वाले दिन क्या होगा? दस जनवरी वाले दिन मेरे पास कैश आया होगा, पैसे आए होंगे बीस हजार रुपए, तो कैश डेबिट होगा, कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो डेबिट होता है, पैसे आए हैं, पैसे आए हैं यानी कि कैश आया है, कैश आया है यानी कि कैश डेबिट होगा, और रिसीवेबल क्रेडिट हो जाएगा। रिसीवेबल क्रेडिट क्यों हो जाएगा? जिनसे बीस हजार रुपए लेने थे उन्होंने बीस हजार रुपए मुझे दे दिए, तो अब अब उनका कोई बकाया खाता नहीं रहा। जिनसे मुझे बीस हजार रुपए लेने थे उन्होंने बीस हजार रुपए दे दिए, तो अब उनसे कोई पैसे लेने को बाकी नहीं है, रिसीवेबल खत्म हो गया और वो कैश में कन्वर्ट हो गया। ठीक है। और एज्यूम कर लो तीस जनवरी वाले दिन मुझे बिजली और जूम आईडी के पैसे पे करने थे, तो जूम आईडी का एक्सपेंस जो है वो हमने डेबिट किया, एज्यूम कर लो कैश में हमने पे किए, ये थे दो हजार रुपये, कैश क्रेडिट दो हजार, और इलेक्ट्रिसिटी ये डेबिट हो गया पंद्रह सौ, और कैश जो है वो डेबिट हो गया पंद्रह सौ। ठीक है। प्रॉफिट कितना कमाया? प्रॉफिट में एक सेल्स है हमारी, <clears throat> sales कितनी है? दस जमा बीस यानी कि तीस हजार की सेल्स है, और एक्सपेंसेस कितने हैं? एक्सपेंसेस जो है वो आपके दो हजार और पंद्रह सौ, यानी कि पंद्रह सौ और दो हजार यानी कि पैंतीस सौ के एक्सपेंस है। तो आपकी जो नेट प्रॉफिट या नेट इनकम है इस जनवरी के महीने का, जो इस जनवरी के महीने का प्रॉफिट होगा वो होगा छब्बीस हजार और पाँच सौ रुपये। क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रिसीवेबल्स की टर्म को इंट्रोड्यूस किया। रिसीवेबल का मतलब ये है कि ये आपका एक करंट एसेट है, ये वो लोग होते हैं जो आपको कुछ टाइम बाद पैसे दे देते हैं, और जब ये पैसे दे देते हैं तो कैश डेबिट हो जाता है और रिसीवेबल क्रेडिट हो जाता है। रिसीवेबल आपका करंट एसेट होता है क्योंकि आपको within a quick time, within few days कुछ बेनिफिट मिल रहा होता है, और वो बेनिफिट इस तरह का होता है कि आपको पैसे रिसीव हो रहे होते हैं कुछ दिनों बाद। क्लियर है? और इस तरह से आपका ये प्रॉफिट सामने आ जाता है, प्रॉफिट कैलकुलेट हो जाता है। क्या इसमें कोई भी किसी किस्म की कंफ्यूजन है तो मुझे बता दें। इस दूसरी एग्जाम्पल में मैंने आपको कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स के बारे में इंट्रोड्यूस किया, बताया इन चीजें, ठीक है। अच्छा, अब देखो ये टीचिंग सर्विस की बात हो रही है, टीचिंग सर्विस की बात हो रही है। तीन चीजें थी, याद है? एक तो ट्रेडिंग कंपनीज थी, एक तो ट्रेडिंग कंपनीज थी। ट्रेडिंग कंपनीज क्या करती हैं? क्या ट्रेडिंग कंपनीज ऐसी हरकत करती हैं जो ऊपर करी है? नहीं, बनी बनाई चीजें खरीद कर बनी बनाई चीजें बेचती हैं। दूसरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज क्या करती हैं? चीजें बनाकर बेचती हैं। और तीसरी सर्विस कंपनीज होती हैं। सर्विस कंपनीज जो होती हैं उनका कोई टेंजेबल प्रोडक्ट नहीं होता, लिहाजा उनके कुछ सेल्स रेवेन्यू होते हैं, उसमें से वो अपना खर्चा माइनस कर देते हैं तो एक प्रॉफिट की वैल्यू आ जाती है। सही है जी, आसानी से इस तरह से प्रॉफिट की वैल्यू आ जाती है। अभी हम सर्विस इंडस्ट्रीज के ट्रायल बैलेंस, लेजर वगैरह सारी चीजें देखेंगे, लेकिन एक आपको आइडिया मिल गया और एक नई टर्म आपके दिमाग में बैठ गई कि अच्छा एक नई टर्म होती है जिसका नाम होता है रिसीवेबल। एक नई टर्म होती है जिसका नाम होता है रिसीवेबल। और सर्विस इंडस्ट्रीज की कुछ डबल एंट्रीज आपने देखी, इसमें कोई मसला? कोई मसला नहीं है, कोई मसला? चलें जी, अब जरा ट्रेडिंग कंपनीज की तरफ आते हैं। ट्रेडिंग कंपनीज जो है ना, अच्छा अभी हमने आ, ये जो ये जो फॉर्मेट बनाया था ये किस चीज का फॉर्मेट था? ये जो अभी टॉप पर मैंने फॉर्मेट बनाया था ये किस चीज का फॉर्मेट था? ये किस चीज का फॉर्मेट था? Statement of financial position. अच्छा, एक बड़ा अच्छा सवाल आया कि मैरिज हॉल जो होते हैं, मैरिज हॉल यानी कि जो शादी करवाते हैं, वाह यार क्या सवाल आया है, क्या थिंकिंग है। क्या वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है? क्या बोलते हो आप लोग? वहां पे कुछ मैन्युफैक्चर हो रहा होता है क्या? मैन्युफैक्चरिंग, बेटा मैन्युफैक्चरिंग का मतलब मतलब जोड़े आसमान पर बनते हैं, मैरिज हॉल में बनने लगे तो हाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वहां पे जोड़ों की, इस हिसाब से वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ठीक है। वैसे बेटा देखो मैरिज हॉल जो होगा ना वो एक सर्विस कंपनी है, वो आपको सर्विस देता है, वो हॉल आपको किराए पे देता है, सही है। हाँ उसमें अगर खाने पीने की बात करो तो वो एक अलग केटरर है या अलग हिसाब किताब है, उसका अलग एक प्रोसेस है ना, ठीक है। देखो मेन काम क्या है, मेन काम क्या है मैरिज हॉल के हिसाब किताब में, अगर वो फूड को भी शामिल करता है, दो बिजनेस को इंटीग्रेट कर लेता है, तो फिर वो एक बीच की कोई कंपनी बन गई और उसमें दोनों प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स बन रहे होंगे अपनी अपनी जगह पर, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के हिसाब से भी और सर्विस के हिसाब से भी, ठीक है। लेकिन आइडियली, आइडियली जो अगर कोई भी ऐसी सर्विस है जिसमें मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर चलो रुक जाओ यहाँ पर, लेट से मैं ये बोलूं कि भाई मैं जो है ना वो दस के बजाय बारह हजार रुपये फीस लूंगा और मैं नाश्ता भी करवाऊंगा, और मैं टीचिंग प्रोवाइड करूंगा सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक या छः बजे तक आप लोगों को जो है वो पढ़ाऊंगा और बीच में खाना भी खिलाऊंगा। अब खाना खिलाने के लिए मैंने जो है वो मुर्गी पकड़ी और अपने कुक को बोला भाई ये पका कर बच्चों को खिला दो, तो क्या मैं मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो जाऊंगा? नहीं ना, मेरा मेन काम क्या है भाई? तो इसी तरह की बात हो गई ना। देखो हम अभी इन चीजों को कॉम्प्लेक्स करेंगे तो बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी। इन रियलिटी, इन रियलिटी चीजें या प्रैक्टिकली चीजें थियोरेटिकली से डिफरेंट होती हैं, कॉम्प्लेक्स होती हैं। देखो बहुत सारी कंपनीज ऐसी होती हैं जो ट्रेडिंग भी करती हैं, मैन्युफैक्चरिंग भी करती हैं। बहुत सारी कंपनीज ऐसी होती हैं जो ट्रेडिंग, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस भी करती हैं। मिसाल के तौर पे एक इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट की कैंटीन है, वहां पे फ्रेंच फ्राइज पकते हैं। फ्रेंच फ्राइज के अलावा आलू खरीदे जाते हैं, आलू को तला जाता है, उसको पकाया जाता है और बच्चों को बेचा जाता है। अब तुम मुझसे ये लड़ाई करो कि ये जो इंस्टीट्यूट है ये तो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो क्या इंस्टीट्यूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो जाएगा? इन प्रैक्टिकल लाइफ कैंटीन एक अलग जगह है जहां पर खाना पक रहा है, मगर वो इंस्टीट्यूट इन इटसेल्फ एक सर्विस कंपनी है, वो सर्विस दे रहा है बच्चों को पढ़ाने की। सही है। अब इतना रिमोटली अगर हम सोचें, इतना रिमोटली अगर हम सोचें कि सर हम पढ़ने गए थे, वहां पर हमने फ्रेंच फ्राइज खाए थे, फ्रेंच फ्राइज पकाने वाले ने आलू खरीदे थे, आलू खरीद कर उसने उसकी शक्ल चेंज करी थी, उसको कट करा था, कट कर कर उसको पकाया था, पका कर प्लेट में दिया था, तो उसने मैन्युफैक्चरिंग करी of French fries from potatoes, उसका रॉ मटेरियल आलू है, उसने फिनिश गुड बनाया है फ्रेंच फ्राइज और वो मुझे बेचे हैं, और बेचे उसने इंस्टीट्यूट में, तो ये इंस्टीट्यूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो गई। क्या बात कर रहे हो यार, ठीक है। तो इतना ज्यादा जो है ना, इतना सोचोगे, रिमोट से आगे भागोगे और टीवी पे अलग अलग चैनल देखोगे तो फिर ऐसा ही होगा हाल। तो फिलहाल इधर ही रहो। प्रैक्टिकली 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 चीजें डिफरेंट होती हैं। एक ही कंपनी में उसके सब units, sub departments, service centres, इस तरह की बातें होती हैं जो आई आती रहेंगी वक्त के साथ साथ। करंटली जो हालात हैं वो देखकर आप देखा करो कि भाई मुझे चीजें समझ आ रही हैं या नहीं। करंट हालात जो है ना वो देख लिया करो कि मुझे समझ आ रहे हैं नहीं। अच्छा, अब थोड़ी सी ट्रेडिंग कंपनी की बात करते हैं, ठीक है। अब हाँ अब्दुल्ला, लेकिन हम इंस्टीट्यूट को तो नहीं बोलेंगे ना बेटा, वो बात तुम्हारी सही है, लेकिन अगर इदारा जो जहां पर तुम पढ़ने जा रहे हो वहां के कैंटीन में आलू के चिप्स मिल रहे हैं, उसकी वजह से वो इदारा, वो इंस्टीट्यूट तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी नहीं बन जाएगा ना, ये कह रहा हूं मैं, ठीक है। उसका सवाल ये था, मदिया का सवाल ये था कि सर मैरिज हॉल्स में खाना भी मिलता है तो वो जो है वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो गए। तो मैं कह रहा हूँ इतना रिमोट अभी ना सोचो। अच्छा खैर चलो इधर आओ। देखो <clears throat> जो ट्रेडिंग कंपनीज होती हैं उसके लिए एक सेल्स रेवेन्यू जनरेट होता है, सेल्स रेवेन्यू में से माइनस कर दिया जाता है, लेस कर दिया जाता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड यानी कि जो चीजें उन्होंने बेची उसकी कॉस्ट को। वापस से आ जाओ, ठीक है। Sales revenue less cost of goods sold, cost of goods sold जो चीजें बेची गई उसकी कॉस्ट। सेल्स रेवेन्यू में से जब हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस कर देते हैं तो जो अमाउंट बच जाता है उसको कहते हैं ग्रॉस प्रॉफिट। उसको क्या कहते हैं? ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है जी। सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस करते हैं तो ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है। वापस से बताता हूँ, लेट से लेट से लेट से एक लैपटॉप वाले की दुकान है, लेट से एक लैपटॉप वाले का स्टोर है, लैपटॉप वाले की दुकान है, उसे पाँच लैपटॉप्स बेचे, पाँच लैपटॉप बेचे, एक की जो सेलिंग प्राइस थी ना, सेलिंग प्राइस पच्चीस हजार रुपए थी। एक लैपटॉप, एक लैपटॉप कितने का बेचता है? एक लैपटॉप कितने का बेचता है? पच्चीस हजार रुपए का। उसे पूरे दिन में पाँच यूनिट सोल्ड, पाँच है, पाँच लैपटॉप बेचे, पाँच लैपटॉप बेचे, तो हम क्या कहेंगे कि इसका सेल्स रेवेन्यू कितना है? एक लैपटॉप वाले ने, एक लैपटॉप वाले ने पच्चीस पच्चीस हजार वाले एक दिन का हिसाब किताब कर रहे हैं, पाँच लैपटॉप्स बेचे, तो हम ये कहेंगे कि भाई इसका जो सेल्स रेवेन्यू है पच्चीस हजार इंटू पाँच यानी कि एक लाख पच्चीस हजार है। समझ में आई बात? अब ये कौन सी कंपनी है? ट्रेडिंग कंपनी है, ट्रेडिंग कंपनी है, ट्रेडिंग कंपनी है, बने बनाए लैपटॉप खरीद के बेचा करते हैं। अच्छा, ये लैपटॉप जिसने किसी से खरीदे होंगे ना, जितने पे खरीदे वो क्या कहलाता है? कॉस्ट प्राइस। लेट से कॉस्ट प्राइस है बीस हजार रुपए। कॉस्ट प्राइस का क्या मतलब है? कॉस्ट प्राइस का मतलब ये है कि एक लैपटॉप कितने रुपए में खरीदा होगा, एक लैपटॉप कितने रुपए में खरीदा होगा। सेलिंग प्राइस का क्या मतलब है? एक लैपटॉप कितने रुपए में बेचा होगा। तो पाँच लैपटॉप पच्चीस हजार रुपए के हिसाब से एक लाख पच्चीस हजार रुपए के बेचे, और ये लैपटॉप्स, ये लैपटॉप्स इसने खरीदे कितने में थे? ये पाँच लैपटॉप्स इसने बीस हजार रुपए के हिसाब से, ये पाँच लैपटॉप्स इसने बीस हजार रुपए के हिसाब से एक लाख के खरीदे थे। तो हम कहेंगे कि इसका जो ग्रॉस प्रॉफिट है, इसका जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो पच्चीस हजार है। अच्छा, ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है? ग्रॉस प्रॉफिट का एक और नाम होता है ट्रेडिंग प्रॉफिट। ट्रेडिंग किसको कहते हैं? खरीद और फरोख्त, खरीदने और बेचने पे जो कमाया। ट्रेडिंग प्रॉफिट किसको कहते हैं? खरीद और फरोख्त, खरीदने और बेचने पे जो कमाया, खरीदा बेचा, खरीदा बेचा, उस पे जो कमाया। एक लाख पच्चीस हजार रुपए की पाँच चीजें बेची थी, वो एक लाख रुपए की खरीदी थी, तो ट्रेडिंग पर, खरीदने और बेचने पर मैंने पच्चीस हजार रुपए कमा लिए। ये कहलाता है ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है? कोई चीज खरीदने और बेचने पे जो कमाया।
लेकिन इसकी दुकान के और दीगर भी तो खर्चे होंगे। ये घर ये पच्चीस हजार थोड़ी लेकर जाएगा, इसकी दुकान के कुछ ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी होंगे। मिसाल के तौर पर रेंट होगा, मिसाल के तौर पर कोई वर्कर होगा उसकी सैलरी होगी, इलेक्ट्रिसिटी का बिल होगा, और एक लंबी चौड़ी लिस्ट होगी, लंबी चौड़ी लिस्ट होगी। ये सारे क्या कहलाते हैं? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कहलाते हैं। ये सारे क्या कहलाते हैं? ऑपरेटिंग क्या कहलाते हैं? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। यानी कि ऑपरेशंस को चलाने के लिए, ऑपरेशंस को चलाने के लिए या बिजनेस को चलाने के लिए जो मजीद खर्चे करे गए, एक दुकानदार जितने की चीज बेचता है, जितने की खरीदता है, इसके फर्क से जो कमाता है वो ग्रॉस प्रॉफिट होता है, लेकिन ये इसका नेट प्रॉफिट नहीं होता। घर ये इसके ये पैसे नहीं जाएंगे, इसने ये कमाया ऐसा नहीं बोलेगा, ये ये बोलेगा भाई मैंने ये कमाने के लिए दुकान किराए पे ली थी, उसका लेट से दो हजार रुपये किराया भी तो था, मैंने कुछ वर्कर्स जो है वो रखे थे, उनको पच्चीस सौ रुपये तनख्वाह भी तो देता था, बिजली का भी तो पंद्रह सौ रुपये बिल आया, फिर मैंने जाकर फिर मैंने जाकर ये पैसे कमाए, तो मेरे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी हैं, मेरे कुछ ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी हैं, कुछ दूसरे खर्चे भी हैं। सिर्फ खरीदने और बेचने पे कमाता तो तो बड़ी अयाशी होती, लेकिन दूसरे खर्चे भी हैं, तो मैंने नेट क्या कमाया? उन्नीस हजार रुपये। ये क्या कहलाता है? नेट प्रॉफिट। ठीक है जी, ये कौन सा प्रॉफिट कहलाता है? नेट प्रॉफिट कहलाता है। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब ये हो गया कि ट्रेडिंग पर जो कमाया वो ग्रॉस प्रॉफिट, लेकिन उसके बाद फिर मजीद खर्चे जो माइनस होते हैं उसके बाद उनको माइनस कर कर जो पैसा बच जाता है वो एक बंदा अपने घर लेकर जाता है, जिसको हम नेट प्रॉफिट कहते हैं। अब यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि अगर सेल्स रेवेन्यू में से अगर सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस कर दिया जाए तो जो बचता है उसको ग्रॉस प्रॉफिट कहा जाता है, है ना। और ग्रॉस प्रॉफिट में से ग्रॉस प्रॉफिट में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर दिए जाएं, ग्रॉस प्रॉफिट में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर दिए जाएं तो जो बच जाता है उसको नेट प्रॉफिट कहते हैं। ठीक कह रहा हूं? अगर मैं सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस कर दूंगा, जो बचेगा वो ग्रॉस प्रॉफिट होगा, फिर ग्रॉस प्रॉफिट में से मैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को माइनस करूंगा तो जो बच जाएगा वो नेट प्रॉफिट कहलाएगा। एक ट्रेडिंग कंपनी के लिए कुछ इस तरह का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है। अलबत्ता ये भी मजीद अभी एक्सपैंड होगा। ये एक बेसिक सा trading and profit and loss account था, ये स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम था। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रीहेंसिव इनकम। ये स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम है जो हमने अभी यहाँ पर बनाया। तो यहाँ पर इस सेशन को एंड करते हैं और इंशाल्लाह अगले सेशन में बातों को मजीद आगे लेकर जाएंगे। I hope कि आपकी नॉलेज में मजीद इजाफा हुआ होगा और अगले सेशन में यहीं से चीज़ें कंटिन्यू करते हैं। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।